Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 24 के लिए correction window start हो चुका है और इसकी लास्ट डेट 20 मार्च 24 रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक है। तो आप अपना कंफर्मेशन पेज चेक कर लें। जो आपने एप्लीकेशन फिल किया था उसके बाद जो प्रिंट आउट निकला था उसमें पूरी डिटेल्स है, वो डिटेल आप एक बार चेक कर लें थ्रोली। अगर उसमें कोई मिस्टेक है तो आप करेक्शन कर लें। मैं आपको बता देता हूं कि correction विंडो की लास्ट डेट 20 मार्च रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक है, उसके बाद आप करेक्ट नहीं कर पाओगे। इस वीडियो में मैं आपको करेक्शन कैसे करना है ये बताऊंगा, साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि कौन-कौन सी बातों का आपको ध्यान रखना है ताकि किसी प्रकार की कोई मिस्टेक ना हो आपसे। तो आपने जो application form फिल किया था उसके बाद जो प्रिंट निकला है उस प्रिंट में पूरी डिटेल है, उस डिटेल से आप एक बार पूरा टेंथ की मार्कशीट से और फोटो सिग्नेचर वगैरह सारा एक बार चेक कर लें। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि उसमें कोई मिस्टेक हो गई है तो आप उसका करेक्शन कर दें। सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि इस बार मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को छोड़ करके बाकी सभी फील्ड में आप करेक्शन कर सकते हैं। इमरजेंसी ईमेल आईडी में भी कर सकते हैं, बाकी जितने भी सारे फील्ड हैं उनमें सब में करेक्शन कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो ध्यान रखने वाली ये ये बात है कि 20 मार्च तक रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक आप करेक्शन कर सकते हैं। साथ साथ मैं आपको ये बताता रहूंगा कि क्या-क्या बातों को आपको ध्यान में रखना है। आपने NEET dot N T A online dot in की वेबसाइट पर विजिट करना है। जैसे ही विजिट करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहां आपको एप्लीकेशन नंबर फिल करना है, पासवर्ड फिल करना है और सिक्योरिटी पिन जो नीचे हैं ये फिल करने के बाद लॉगिन करना है। तो जैसे ही लॉगिन करेंगे इस प्रकार का पेज शो होगा। यहाँ, यहाँ आपका नेम शो होगा, एप्लीकेशन आईडी होगा, मैंने इनको हाइड कर रखा है। इसके बाद में registration पर कंप्लीट पर टिक लगा हुआ मिलेगा, application form पर टिक मिलेगा और fees पेमेंट पर कंप्लीट पर टिक मिलेगा। अगर आपने पूरा फॉर्म कंप्लीट कर दिया था और उसका प्रिंट आउट ले लिया था तो इस प्रकार का इंटरफेस यहां मिलेगा आपको। अब कंप्लीट योर करेक्शन पर यहां क्लिक करेंगे तो जैसे ही क्लिक करेंगे वो पूरा का पूरा फॉर्म जो आपने application form फिल किया था वो सारा का सारा यहाँ आ जाएगा, उसके सारे स्टेप्स आ जाएंगे, registration का स्टेप्स आ जाएगा, एप्लीकेशन के स्टेप्स में कॉन्टैक्ट डिटेल यहाँ आ जाएगा। यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट डिटेल शो होगा, इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे पर्सनल डिटेल आ जाएगी। यहाँ पर पर्सनल पर्सन विथ डिसेबिलिटी यहाँ आ जाएगा, एग्जाम सेंटर की डिटेल आ जाएगी, क्वालिफिकेशन डिटेल आ जाएगी, एडिशनल डिटेल यहाँ आ जाएगी, अपलोड डॉक्यूमेंट्स आ जाएंगे यहाँ पर और फाइनल सबमिट का ऑप्शन आएगा। मतलब ये जो फॉर्म है आपके पास दोबारा आ चुका है और आपने जो जो इसमें फील्ड में फिल कर रखा है वो सारी डिटेल यहाँ आपको शो हो जाएगी।
मान लो मेरे को फोटो, सिग्नेचर या किसी इनमें थंब इंप्रेशन किसी में भी करेक्शन करना है तो मैं इस स्टेप पर क्लिक करूंगा। इस प्रकार की डिटेल आएगी, फोटो पर क्लिक करना है, चूज फोटो फाइल पर पहले की जैसे ही मैंने यहाँ क्लिक करके यहाँ पर करेक्शन जिसमें भी करेक्शन करना है, जैसे एग्जाम सेंटर की डिटेल मेरे को चेंज करनी है तो एग्जाम सेंटर डिटेल पर क्लिक करूंगा। जैसे ही क्लिक करूंगा तो जो आपने सेंटर दिए थे फर्स्ट सेंटर, second सेंटर वो आ जाएंगे, उसमें भी आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद में जो क्वेश्चन पेपर का मीडियम है उसको भी चेंज कर सकते हैं, एनुअल इनकम वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें आप चेंज कर सकते हैं। मान लो मैंने फोटो चेंज किया है, यहाँ फोटो चेंज करके सेव एंड नेक्स्ट पर मैंने यहाँ क्लिक कर दिया। तो जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक किया है, जो मैंने डिटेल चेंज की थी वो चेंज हो चुकी है और यहाँ आपके पास में लिखा हुआ आ गया your changes has been done, kindly final submit your application, otherwise your application will be treated incompleted application. Okay पर क्लिक करेंगे, मतलब यह है कि आप फाइनल सबमिट करोगे तब ही ये कंप्लीट होगा, ये आपका जो चेंजेज है वो कंप्लीट माना जाएगा। अगर आपने फाइनल सबमिट नहीं किया है तो जो पहले वाली डिटेल है वही रहेगी। तो यहां पर आप ओके पर क्लिक करेंगे, जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे यहां पूरी डिटेल आ जाएगी आपकी, पूरा फॉर्म आ जाएगा। उसको आप एक बार दोबारा से चेक करें, दोबारा से चेक करने के बाद में फाइनल सबमिट पर क्लिक करें या फिर उस पर कोई मिस्टेक है तो बैक पर क्लिक कर सकते हैं आप, बैक पर क्लिक करके उसमें करेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे, फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपकी ये पूछा जाएगा कि आपने जो डिटेल भरी है वो सही है, इन पर सब पर टिक कर देंगे और फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे यहां लिखा आएगा your changes has been done, please download your application. जो आपने चेंजिंग किया है, किसमें भी किया है, एप्लीकेशन में या फिर कॉन्टैक्ट डिटेल में किया है, क्वालिफिकेशन डिटेल्स में किया है, किसी में भी आप चेंज कर सकते हो, वो चेंज किया है वो चेंज हो गया है, आपने एक बार सबमिट कर दिया और आपका एप्लीकेशन अभी डाउनलोड करना है application form. ओके पर क्लिक करेंगे, जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे इस पेज पर आ जाएंगे, download your application, download application form पर यहां क्लिक करेंगे और आपके डाउनलोड फोल्डर में ये एप्लीकेशन जो प्रिंट है वो डाउनलोड हो जाएगा। उसका आप प्रिंट ले सकते हैं, उसको संभाल के रखना है फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो एक बात तो मैंने आपको बता दिया है कि डेट आपने जरूरी ध्यान में रखनी है, यानी कि 20 मार्च रात ग्यारह बज के पचास मिनट पर, जो मोस्ट इंपोर्टेंट है। दूसरी बात यह है कि आपको यहां एक ही मौका मिलेगा चेंज करने का। जैसे मैंने अभी एक ही बार चेंज करके फाइनल सबमिट कर दिया और अब मैं यहां डाउनलोड एप्लीकेशन ऑप्शन भी आ गया, डाउनलोड application form का ऑप्शन आ गया। अब मैं इसमें चेंज करना चाहता हूं तो वो कोई भी करेक्शन नहीं हो सकता दोबारा, यानी कि करेक्शन फैसिलिटी सिर्फ एक ही बार है। ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके लिए। मोस्ट इंपोर्टेंट ये है कि जो भी करेक्शन करना है आपने एक साथ ही करना है। अगर आपने एक बार फाइनल सबमिट कर दिया उसके बाद डाउनलोड application form का ऑप्शन आ जाएगा, करेक्शन का कोई ऑप्शन नहीं आएगा।
इसलिए आपको ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपने जो करेक्शन करना है वो एक साथ करना है, एक ही बार आपको करेक्शन की फैसिलिटी मिलेगी। एक बार फाइनल सबमिट कर दिया, उसके बाद करेक्शन की कोई भी आपको दोबारा मौका नहीं मिलेगा। दूसरी बात, अगर आप यहाँ पर लॉगिन कर लेते हैं, कंप्लीट योर करेक्शन पर क्लिक कर देते हैं, उसके बाद कोई करेक्शन नहीं करते हैं तो लॉग आउट करके छोड़ सकते हैं, आपकी पुरानी डिटेल ही वहाँ रहेगी, ऐसे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये जानकारी थी करेक्शन की के लिए जो मैंने आपको बता दी है। करेक्शन के लिए कोई fees नहीं लगती है। इसमें अगर आप कैटेगरी चेंज करते हैं तो एक्स्ट्रा fees लगेगी। जब आप कैटेगरी चेंज कर रहे हैं S C S T O B C से अगर आप जनरल कैटेगरी चेंज कर रहे हैं तो आपकी एडिशनल fees लगेगी उसमें, क्योंकि आपकी पहले fees कम लगी थी, जनरल की fees ज्यादा है, तो अभी वो fees आपको एडिशनल fees लगेगी। कैटेगरी चेंज के अलावा आप कुछ भी चेंज करते हैं तो किसी प्रकार की कोई fees यहाँ पर आपके नहीं लगेगी। तो ये करेक्शन के लिए मैंने आपको बता दिया है। एक बार फिर से समराइज करवा देता हूं। आप एक बार अपने जो application form डाउनलोड किया था, application form फिल करने के बाद उसमें पूरी डिटेल है, वो एक बार अपने मार्कशीट वगैरह से वो पूरी चेक कर ले। आपको लगता है कि इसमें कोई मिस्टेक है तो मैंने जो प्रोसीजर बताया उसके मुताबिक करेक्ट कर दे। रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक बीस मार्च तक कर सकते हैं। दूसरी बात, जरूरी बात यह है कि इस करेक्शन को आप एक ही बार कर सकते हैं, फाइनल सबमिट होने के बाद कोई चांस नहीं है करेक्शन का। तो ये मैंने आपको करेक्शन के बारे में बता दिया है, correction विंडो के बारे में। ये फाइनल हो जाएगा इसके बाद में नीट का आपका फॉर्म। अगर कोई करेक्शन नहीं है, आपने चेक कर लिया application form से, कोई करेक्शन नहीं है, तो आपको correction विंडो ओपन करने की जरूरत ही नहीं है। अगर कर दिया तो कोई दिक्कत नहीं है, उसमें लॉग आउट कर दो। ये जानकारी थी correction विंडो के बारे में। नई अपडेट के बारे में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए मैं Harsahay Chopra लेता हूं आपसे विदा। जय हिंद।